जय हिंद दोस्तों, मैं अनिल कुमार फिर से अपने YouTube channel Anil arts classes Sitamarhi में आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो आपको न्यूज़पेपर एनालिसिस से जुड़ा हुआ है और इस न्यूज़पेपर एनालिसिस के माध्यम से हम लोग क्या करेंगे कि आज जो करंट अफेयर है उससे संबंधित प्रश्न और इससे जुड़े हुए जो परंपरागत प्रश्न है उसका हम लोग विश्लेषण करेंगे। तो आइए दोस्तों इसे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं केरल के बारे में। तो देखिए, केरल में क्या हुआ कि कोरोना संक्रमित के मामले अधिक होने के कारण केरल की जो राजधानी है तिरुवनंतपुरम, वहाँ पर आपको धारा 144 लागू कर दी गई। तो आपसे यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है कि किस राज्य की राजधानी में कोरोना संक्रमित के मामले अधिक होने के कारण धारा 144 लागू कर दी गई है, तो वो हो जाएगा आपको केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम। तो आइए यहाँ से जान लेते हैं केरल के बारे में विशेष क्या है। तो सबसे पहले जान लीजिए कि केरल का गठन कब हुआ था। तो देखिए, केरल का गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को और केरल की जो राजधानी है और वहाँ का जो सबसे बड़ा शहर है वो आपको तिरुवनंतपुरम है। और केरल के जो अभी गवर्नर है वो आपको आरिफ मोहम्मद खान है। वहीं आपको केरल के जो मुख्यमंत्री है वो आपको पिनराई विजयन है। यहाँ से और भी प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे कि केरल का जो विधानमंडल है इसके बारे में, वहाँ के जो संसदीय सीट है इसके बारे में। तो देखिए, केरल जो है आपको एक सदनीय विधानमंडल वाला राज्य है और यहाँ विधानसभा की जो सीटें है वो आपको 140 है। वहीं लोकसभा की जो सीटें है वो आपको 20 है और राज्यसभा की जो सीटें हैं वो आपको 9 है। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि ये जो केरल है वो आपको एक सदनीय विधानमंडल वाला राज्य है और यहाँ पर क्या है कि आपको विधानसभा की जो सीटें हैं वो आपको 140 है, लोकसभा की जो सीटें हैं वो आपको 20 है, राज्यसभा की जो सीटें हैं वो आपको 9 है। दूसरी बात है कि केरल जो है यूनिसेफ और विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा क्या है कि आपको मान्यता प्राप्त विश्व का प्रथम शिशु सौहार्द राज्य है। इसके अलावा केरल जो है भारत का सबसे अधिक साक्षरता दर वाला राज्य भी है। केरल मानव विकास सूचकांक में जो है वो आपको शीर्ष पर है भारत में। ठीक है, आइए अब हम बात करते हैं कि केरल में कुछ राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, और इस राष्ट्रीय उद्यान से कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं, तो थोड़ा सा इसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। देखिए, तो केरल में आपको एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान है। इसके अलावा आपको साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। ठीक है, और साइलेंट वैली नेशनल पार्क तो आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, थोड़ा सा ध्यान से इसे सुनेंगे। ठीक है, इसके अलावा चिनार वन्य जीव अभ्यारण्य, इसके अलावा कुमारकोम पक्षी अभ्यारण्य, पेरियार वन्य जीव अभ्यारण्य, इडुक्की वन्य जीव अभ्यारण्य, तो ये सब जो है वो आपको कहाँ है, केरल में है। ठीक है, और ये सबसे बहुत सारे प्रश्न जो है वो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आइए आगे हम चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या होगा कि अभी हाल ही में क्या हुआ है कि आपको मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार की घोषणा कर दी गई। मेडिसिन कहने का मतलब हुआ चिकित्सा के क्षेत्र में। तो सबसे पहले हम यहाँ जान लेते हैं कि ये जो नोबेल पुरस्कार है, ठीक है, यह दिया कब से जाता है, पहले ये जान लेते हैं। देखिए, तो नोबेल पुरस्कार जो है वो आपको वर्ष 1901 से दिया जाता है। ठीक है, तो शुरुआती दौर में यानी कि 1901 से लेके उन्नीस सौ उनहत्तर तक क्या था कि आपको नोबेल पुरस्कार जो था वो आपको पांच क्षेत्रों में ही दिया जाता था, लेकिन उन्नीस सौ उनहत्तर से क्या है कि नोबेल पुरस्कार जो है वो आपको छह क्षेत्रों में दिया जाता है, ठीक है। तो वह छह क्षेत्र कौन-कौन है, देखिए साहित्य हो गया, चिकित्सा हो गया, शांति हो गया, भौतिकी हो गया, रसायन हो गया और अर्थशास्त्र हो गया, ठीक है। तो इन छह क्षेत्रों में क्या होता है कि आपको नोबेल पुरस्कार जो है दिए जाते हैं। तो देखिए वर्ष 2020 के लिए जो मेडिसिन क्षेत्र है, मेडिसिन कहने का मतलब हुआ कि जो चिकित्सा का क्षेत्र है, ठीक है। तो इसके लिए क्या हुआ है कि यानी चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार के लिए क्या है कि तीन वैज्ञानिकों को चुना गया है, जिसमें एक जो है आपको हार्वे अल्टर है, इसके अलावा आपको माइकल हॉप्टन है और चार्ल्स राइस है, ठीक है। तो इन वैज्ञानिकों को क्या होगा कि इनकी जो खोज है हेपेटाइटिस सी, ठीक है, इसके लिए इन्हें क्या होगा कि यह अवार्ड जो है दिया जाएगा। तो कभी-कभी प्रश्न आपसे पूछ लिया जाएगा कि 2020 का जो नोबेल पुरस्कार है, ठीक है, वो आपको किस क्षेत्र में मतलब दिया गया चिकित्सा के लिए। तो हेपेटाइटिस सी की जो खोज किया है इन तीनों वैज्ञानिक ने मिलकर, इसलिए क्या हुआ कि चिकित्सा का क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार इस वर्ष आपको हार्वे अल्टर, माइकल हॉप्टन और चार्ल्स राइस को दिया गया है। तो अल-, अल्टर और आपको चार्ल्स राइस अमेरिका के, वहीं आपको माइकल हॉप्टन जो है ब्रिटेन के, ठीक है। तो इसे आपको याद रखना है कि बस 2020 का जो नोबेल पुरस्कार है वह आपको चिकित्सा में किस लिए दिया गया है, तो वह आपको हेपेटाइटिस सी के खोज के लिए दिया गया है। तो इन सारे चीज़ों को आपको याद रखना है। अब है कि इन वैज्ञानिकों को क्या होगा कि ये जो नोबेल पुरस्कार है इसके तहत जो दी जाने वाली राशि है वो तो अब बढ़ा दिया गया है। तो इसके तहत क्या होगा कि करीब उन लोगों को ग्यारह लाख बीस हज़ार डॉलर की धनराशि दी जाएगी और इसी में से उनको क्या करना है कि अपनी जो राशि है उसे क्या करना है, वितरित करना है, ठीक है। तो आइए, तो इन सारे तथ्यों को आपको क्या करना है, थोड़ा सा ध्यानपूर्वक सुनना है। तो आइए इस चीज़ को थोड़ा सा रिकॉल करा देते हैं। देखिए, तो वर्ष 2020 में मेडिसिन का क्षेत्र का जो नोबेल पुरस्कार है वो आपको तीन वैज्ञानिकों को क्या किया जाएगा, दिया जाएगा। इसमें आपको हार्वे अल्टर, माइकल हॉप्टन और चार्ल्स राइस है, ठीक है। और इन वैज्ञानिकों को किस लिए मिला है नोबेल पुरस्कार, तो आपको हेपेटाइटिस सी की खोज के लिए। और नोबेल पुरस्कार जो है आपको 10 दिसंबर को दिए जाएंगे, ठीक है। अल-, अल्फ्रेड बर्नार्ड जो नोबेल है, ठीक है, उन्हीं के मतलब पुण्यतिथि पर इसे दिया जाता है। आइए आइए अब हम बात करते हैं कि हाल ही में क्या हुआ है कि आईसीसी के द्वारा, आईसीसी कहने का मतलब हुआ International Cricket Council के द्वारा क्या है कि महिलाओं की ट्वेंटी बीस रैंकिंग जो है वो आपको क्या किया गया है, जारी किया गया है, जिसमें जो पहला स्थान है वो आपको ऑस्ट्रेलिया का है, दूसरा स्थान जो है वो आपको इंग्लैंड को है और तीसरा स्थान जो है अपने देश भारत का है। तो यहाँ से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि हाल ही में आईसीसी द्वारा जारी महिलाओं की ट्वेंटी बीस रैंकिंग में शीर्ष पर कौन देश रहा, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया दूसरा नंबर पर, इंग्लैंड और तीसरा नंबर पर अपना देश भारत रहा। तो आइए थोड़ा सा बात आ गई आईसीसी का, तो आईसीसी के बारे में जान लेते हैं। आईसीसी का पूर्ण रूप होता है International Cricket Council और आईसीसी की जो स्थापना हुई थी वो आपको 1909 में हुआ था, ठीक है।
तो आईसीसी की स्थापना 1909 में ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और दक्षिण अफ्रीका के प्रतिनिधियों ने मिलकर किया था। तो उस समय उसका नाम जो था इंपीरियल क्रिकेट सम्मेलन था। और यह आपके एनटीपीसी एग्जाम का पूछा गया प्रश्न है कि जिस समय आईसीसी की स्थापना हुई थी उस समय उसको किस नाम से जाना जाता था, ठीक है। तो उसको इंपीरियल क्रिकेट सम्मेलन के नाम से जाना जाता था। लेकिन बाद के दिनों में उन्नीस सौ पैंसठ में इसका नाम बदलकर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट सम्मेलन कर दिया गया। लेकिन फिर उन्नीस सौ नवासी में इसका नाम बदलकर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद कर लिया गया, ठीक है। अब यहाँ से बात आती है कि आईसीसी का मुख्यालय जो है कहाँ है, तो आईसीसी का मुख्यालय जो दुबई में है, यूएई में, ठीक है, जहाँ पर अभी आपको आईपीएल के तेरहवें संस्करण का आयोजन हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा इसके जो अंतरिम चेयरमैन है अभी वो आपको इमरान ख्वाजा है। वहीं इसके जो मुख्य कार्यकारी अधिकारी है वो आपको मनु साहनी है।